लोटस आयर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे डाड़ी बढ़ाने के लिए पुरुस इस तरह बढ़ाएं टेश्टो इस्ट्रोरिन लेवल जल्द आने लगेगी हैबी बेर्ट तो आई शुरू करते हैं पुर्सों के लिए टेश्टो इस्ट्रोरिन एक बहुत ज़रूरी हार्मोन है सरीर में इसकी पुर्सों को कई स्वास्त समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है इसकी कमी से पूर्सों में सेक्स समंदी समस्याइं, इस्परम काउंट कम होना, पिता बनने में परिशानी होना, मास पीसियों और बालों का विगास ठीक से ना होने के साथ ही कई अन्य समस्याइं भी देखने को मिल सकते हैं, बालों की ब्रदी में भी ये अहम भूम का निवाता है पुर्सों के चेहरे पर बाल या बेर ग्रोथ ठीक से नह होने के लिए भी इस हार्मोन का सरीर में आसमाने लेवल जिम्मेदार हो सकता है डाड़ी के बाल बढ़ाने के लिए इस हार्मोन का मात्रा सरीर में अधिक होना बहुत जरूरी है लेकिन अक्सर लोगे सबाल पूछते हैं कि बेर ग्रोथ और टेश्टो इस्टोरेन हार्मोन के बीच क्या कनक्शन है या बेर ग्रोथ के लिए सरीर में इसकी मात्रा क्यूं अ डाड़ी के विकास पर प्रत्कूल प्रभाव डाल सकता है डाड़ी के विकास के लिए टेश्टो इस्टरोन सबसे जरूरी और प्रात्मिक हार्मोन है जो बेड के साथ साथ जो बेट के साथ पुर्सों की यूनी सक्ति के विकास के लिए भी जिम्मेदार है हलंकि इसके अलाबा ड्यहाडरे के विकास में भूमिका निवाता है जब आप आपके सरीर में किसी एक यदो हार्मोंस का इस्तर सामनिया, आधिक होता है तो इससे डाड़ी का विकास तेजी से होता है टेश्टो, इस्टूरिन बढ़ाने और हैवी बियर्ट के लिए आप इन सरल टिप्स को अपना सकते हैं तो सबसे पहले हैं संतुलित अहर लें आपको अपनी डाइट में पोशक तत्तों से भरपूर फूट सामिल करने चाहिए साथ ही आपके आहर में काप्स, फैट्स और प्रोटीन के साथ कुछ अनजरूरी पोशक तत्त भी परियाप्त मातरा में होने चाहिए दूसरा टेंशन और तनाव ना लें अगर आप अधिक तनाव लेते हैं तो यह आपके सरीर में टेश्टो इस्टोरेन हार्मोन को प्रभावित करता है इससे योन सम्मंदी समस्याएं और अन समस्याएं भी देखने को मिल सकती हैं इसलिए तनाव का प्रबंदन करें तीसरा है अच्छी नींद लें टेश्टो इस्टोरेन बढ़ाने के लिए एक अच्छी गुर्बता वाली गहरी नींद लेना बहुत जरूरी है यह सरीर में हार्मोन के संतुलन, सरीर के विकास और रिकबरी में भी बहुत आहम भूमी का नीवता है रेगुलर एक्सरसाइज और योगा करें टेश्टो इस्टोरेन बढ़ाने में एक्सरसाइज बहुत प्रभाबी है खास कर अगर आप बेट ट्रेनिंग और हाई इंटेसिटी बर्क आउट करते हैं तो इससे आपको टेश्टो इस्टोरेन लेवल में काफी तेजी से ब्रद्दी होती है सराब, स्मॉकिंग और अनहिल्दी फूट से परहेज करें अगर ये खराब आतेते हैं आपकी जीवन सली में हिस्सा हैं तो उन्हें आज ही अपनी लाइफिस्टायल से बाहर निकाल दे जंक, प्रोसेस और तलिब उन्हें फूट्स का सेवन बहुत कम मात्रा में करना चाहिए तो ये था हमारा आज का वीडियो मुझे उम्मीद है आपको पसंद आया होगा धन्वाद